भूतिया चक्की वाला। कहानी है रामपुर की। श्याम सुंदर त्रिपाठी रामपुर के ख्यातनाम डॉक्टर थे। रामपुर के लोग उन्हें भगवान का दर्जा देते थे। श्याम सुंदर की पत्नी थी माया। माया और श्याम सुंदर की नई नई शादी हुई थी। माया श्याम सुंदर से बहुत प्रेम करती थी और उन्हें खुश करने में ही लगी रहती थी। एक शाम माया को बचपन की सहेली नीता का फोन आया। मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? डॉक्टर साहब कैसे हैं? वो भी ठीक हैं, अस्पताल में हैं अभी। एक बात बता, तुम्हारी जैसी लड़की को श्याम सुंदर जी ने पसंद कैसे किया? क्योंकि यहाँ आजमगढ़ में तुम्हारे तेवर तो कुछ अजीब थे। मैं अब वैसी नहीं रही, बदल चुकी हूँ। पति परमेश्वर और ससुराल से बढ़कर मेरे लिए और कुछ भी नहीं। चल बाय, अब रखती हूँ। सुंदर जी को बेसन के लड्डू बड़े पसंद हैं। चक्की जाकर अपने हाथ से आटा पिसवा कर लाती हूँ। रात के साढ़े नौ बजे चने की दाल लेकर माया अपने नौकर जगन के साथ कार में बैठकर चक्की की तरफ निकल गई। इधर चक्की वाला दामू चक्की में आटा पीस रहा था कि अचानक लाइट चली गई।
हे भगवान, इसे क्या हो गया?
अचानक अंधेरे में दामू एक परछाई देखकर जोर से चिल्लाया।
ओ!
अचानक लाइट आ गई और चक्की शुरू हो गई, लेकिन दामू का ध्यान चक्की पर नहीं था। उसका रवैया बदल चुका था। एक आत्मा ने उसे वश कर लिया था। माया की कार चक्की के सामने आते ही रुक गई। नौकर नीचे उतरा और चने की दाल लेकर अंदर आया। दामू दीवार की तरफ मुंह करके खड़ा था।
ओए दामू, चने की दाल रख कर जा रहा हूँ। खुद मैम साहब आई है आज। मैं बीड़ी सुलगाने जा रहा हूँ, जल्दी से पिसवा देना, समझा?
नौकर जगन निकल पड़ा। जैसे ही जगन निकला, दामू ने जगन की तरफ देखा तो दामू भयानक भूत बन चुका था।
दामू नहीं बोला, आजमगढ़ का चक्की वाला बोला।
दामू जोर जोर से हंसने लगा। थोड़ी देर बाद माया अंदर चक्की में आई तो चक्की में कोई नहीं था। ये नौकर भी बड़ा कामचोर है, चक्की वाले का पता नहीं और ये गया होगा बीड़ी सुलगाने। तभी अचानक चक्की अपने आप शुरू हो गई और भयानक आवाज करने लगी। चक्की की आवाज सुनकर माया डर गई। आ, अरे अपने आप कैसे शुरू हो गई? अचानक लाइट चली गई, लेकिन चक्की का लाइट पर कोई असर ही नहीं हुआ। चक्की जोर जोर से घूमती रही। माया बुरी तरह डर गई। आ, को, कोई है? जगन!
जगन! काम चोर! चक्की वाला कहाँ है? अरे जगन! अंधेरे में माया चिल्लाती रही, लेकिन चक्की की आवाज में उसकी आवाज भी दब गई और नौकर जगन चक्की के बाहर आराम से बीड़ी खींचता रहा। अंधेरे में माया ने देखा कोई दीवार के पास खड़ा मुस्कुरा रहा है। माया समझी दामू खड़ा है। वो गुस्सा हो गई। दामू, ये सब क्या है? फिर से लाइट आई। जैसे ही लाइट आई, चक्की अपने आप बंद हो गई। चक्की में सन्नाटा छा गया। माया ने दामू की तरफ देखा तो उसके होश उड़ गए, क्योंकि वहां दामू नहीं भोला खड़ा था। आजमगढ़ वाला, चक्की वाला भोला। तुम तुम तो मर चुके हो ना?
हाँ, मर चुका हूँ, तुम्हें मारने आया हूँ।
क्या क्या अब मुझे क्यों मारना चाहता है? हाँ?
भूल गई वो दिन जिस दिन तू मेरे चक्की पर आई थी।
भोला की बात सुनकर माया अपने आप में ही खो गई और उसे वो दिन याद आया जिस दिन उसकी गलती की वजह से एक बेगुनाह की जान चली गई थी। माया आजमगढ़ के बड़े परिवार की लाड प्यार में पली बड़ी बिगड़ी हुई बेटी थी। हर वक्त बस मोबाइल पर गुटर गूं गुटर गूं। जा भोला राम की चक्की से आटा पिसवा कर ला, चल जा। रघु भैया समझाओ ना माँ को।
माँ, घर में नौकर चाकर है ना, माया क्यों जाए?
रघु, मैं तुम बाप बेटों की काली करतूतों में दखल नहीं देती, तुम भी हम माँ बेटी में दखल ना दो। माया जाती हो कि मोबाइल बंद करवा दूं? हाँ? माया को गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन फिर भी माँ के डर से वो आटे का डब्बा लेकर भोलाराम की चक्की पर निकल पड़ी। भोलाराम एक शरीफ और ईमानदार नौजवान था। जैसे ही उसने थकी हारी माया को देखा, वो आटे का डिब्बा लेने उसकी तरफ भागा और गलती से उसका हाथ माया की कमर को छू गया। माया ने भोला राम को जोरदार चांटा मारा। तुम्हारी इतनी हिम्मत कि मेरे कमर को हाथ लगाएगा? तभी माया का भाई रघु वहां आया।
क्या हुआ माया?
मेरे कमर को छुआ इसने।
बहन को गलतफहमी हुई है भैया।
रघु को गुस्सा आया और उसने भोला को चक्की पर पटक पटक कर मार डाला।
कुछ याद आया? हाँ?
गलती हो गई भोला, उस दिन माँ का गुस्सा तुम पे निकल गया, मुझे माफ कर दो।
तेरी गलती की वजह से मेरी जान गई, अब तेरी जाएगी।
भोला का भूत माया की तरफ़ बढ़ने लगा। माया चिल्लाने लगी, बचाओ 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 बचाओ। अचानक चक्की शुरू हो गई और माया की आवाज़ दब गई। भोला माया के पास आया, उसने माया का सिर पकड़ लिया और चक्की पर पटक पटक कर माया को मार दिया। इस प्रकार गलतफहमी और दुर्व्यवहार की भारी कीमत माया को चुकानी पड़ी।